हेलो दोस्तों कैसे आपसा मैं गुलफाम and welcome back to my channel तो यार आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Oda City Software के बारे में इसको हम लोग डाउनलोड करना सिखेंगे पूरा मैं डाउनलोड करके आपको स्क्रीन पर दिखाऊंगा गुगल से उसके बाद उसको इंस्टॉल करना भी सिखेंगे उसके बाद उसका थोड़ा सा इंटरफेस देखेंगे अब यार जब भी हम लोग अपना कीबोर्ड रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो अगर डारेक कीबोर्ड के उपर कैमरा लगा के या keyboard के उपर camera रख के record करें तो उससे keyboard के keys की जो टक टक की आवाज आती है वो आपके camera में उसका sound आ जाएगा जिससे आपका गाना या जो भी आप record करें वो थोड़ा सा खराब हो सकता है क्योंकि जब आप उंगलिया प्रेस करेंगे तो कभी आप तेज से बजाएंगे कभी धीरे से बजाएंगे और वो पूरी टक टक की आवाज आपको उसमें सुनाई देगी तो सायद आपको अच्छा ना लगे ना इसलिए recording के लिए हम लोग internal recording यूज करते हैं यानि ऐसा recording setup जिसमें इस keyboard की जो भी आवाज हो वो पूरी तरह से digital form में हमारे mobile phone में या हमारे laptop में चली जाए तो ऐसा करने के लिए हमको कोई ने कोई software यूज करना होता है जनरली अगर हम लोग mobile में record करने हो तो किसी भी sound recorder का use करता है और mobile में record करने का setup अपना अलग होता है record करके edit करना हो लेकिन बहुत अच्छे तरीके से नहीं कर सकते हैं इसलिए इस सारे काम ज्यादा अच्छे से ज्यादा बढ़ियां से होते हैं laptop पे computer screen पे तो जब भी आप अपने keyboard को laptop में या computer में record करना चाहेंगे तो उसके लिए भी कोई ना कोई software चाहिए होगा लेकिन software जो होते हैं music production के लिए जो use होते हैं वो काफी मांगे होते हैं paid होते हैं उनको लेने के लिए हमें पैसा खर्च करना पड़ता है और उन software को चलाने के लिए हमको काफी कुछ सीखना भी पड़ता क्योंकि advanced level के software होते हैं जो music production में use होते हैं लेकिन हम लोग इस वीडियो में जिस software की बात करें order city software का ये free में आपको मिल जाएगा और इसको use करना और software की अपेक्षा बहुत ही आसान होता है इसका interface हम लोग आसानी से बहुत जल्दी से सीख सकते हैं और इससे एक अपना अच्छा खासा music हम लोग generate कर सकते हैं record करके उसी पर हम लोग added भी कर सकते हैं editing में क्या होता है आप अपने music को कहीं से cut कर सकते हैं पहले सबसे main task तो cutting ही होता क्योंकि जो unwanted material होता है उसको अपने sound से निकालना होता है जिसको हम लोग नहीं चाहते को हमारे गाने में रहे ऐसी चीजी record हो जाती है या कोई चीज दोबारा दो बार तीन बार record हो गए उसको हटाना उसके बाद अपने आवाज में अपने sound में ऐसी editing करना जिससे ओ sound by default से बहुत अच्छा लगने लगे जितना भी गाना सुनते हैं किसी भी singer का तो उनकी जो आवाज होती है वो by default natural जो होती हो तो होती बहुत अच्छी है लेकिन जो हम लोग गाना सुनते है उसमें बहुत धेल सारी editing की होती है यानि उस गाने को record करके पहले track पे record करते हैं उसके बाद उसमें कई बड़े बड़े software लगाके उसको edit किया जाता है तब ओ गाना सुनने में जब हम लोग किसी music player में या किसी भी जगन सुनते हैं वो हमको इतना अच्छा लगता है ओ किसी भी singer की exact real voice नहीं होती है उसमें बहुत धेर सारी editing होई होती है तो ऐसी editing हम लोग चाहें अपने keyboard से recorded song में या किसी भी गाने में जो हम लोग record करें उसमें भी कर सकते हैं तो उसके लिए audacity software आपकी बहुत help करेगा तो चली देखते हैं इस software को हम लोग download कैसे कर सकते हैं डाउनलोड करना बहुत ही आसान है आप अपने laptop में कोई भी एक browser खोलें जो भी browser आप यूज करते हैं उसको खोलें जैसे मैं भी google chrome खोल लिया हूँ तो google chrome के search box में हमको type करना है audacity audacity type करके enter मार देना इंटर मारते इसमें देखिए जो सबसे पहली वाली website हमको दिख रही है यह दिख रही www.odacityteam.org इसके बगल में download लिखा है यही वाला हमको click करना है यह मेरे में देखी वह पहले पर ही मिल गया आप में दूसरे तीसरी में जहां भी मिले आपको यही वाला open कर ले ना इसको मैं click कर गए open कर लेता हूँ यह देखी जब open हो जाएगा तो कुछ इस प्रकार का interface आपको देखने को मिलेगा मैं अपने camera के screen को पूरी तरह से zoom किया हूँ इसलिए आपको मेरे laptop की screen ही सिर्फ दिख रहे हैं आपको मेरे इस वीडियो में मेरा keyboard नहीं दिख रहा है क्योंकि इस पूरे laptop के screen पर ही demonstrate करना है तो चलिए ऐसा कुछ interface खुल जाएगा अगर आपके laptop में ऐसा interface नहीं खुला है थोड़ा बहुत change होगा लकिन फिर भी उपर के menu सब सेम होंगे जो यहाँ पर दिख रहा होगा सबसे उपर यहाँ देखिए इसमें एक download section दिया गया यह देखिए download है इसमें देखिए windows के लिए है आप इस windows पे click करकी भी download कर सकते हैं नहीं तो अगर यही वाला same interface अगर आपको दिख रहा है तो इसमें देखिए order city for windows यहाँ पे blue color में एक box दिख रहा है ना order city for windows यह windows 10 के लिए है तो अगर मैं इस पर click कर दो तो मेरे laptop में यह download होना तो मैं इस पर click कर देता हूँ जैसे मैं इस पर एक बार click करता हूँ देखिए इसका थोड़ी देर में download सुरू हो जाएगा यह देखिए download इसका नीचे सुरू हो गया अगर आपका computer आपसे पूछता हो कि कहाँ पर download करना है तो आप अपना file select कर सकते मेरे मेरे में पहले से selected download में जाके download हो जाएगा यानि जो download folder है मेरे laptop में वहीं पर download हो जाएगा किसी किसी computer में जब भी download कोई चीज करेंगे तो पूछता है file का location पूछता है तो आप अपना location select कर ले अब देखिए जल्दी से download हो गया इतना देर में जितना देर में हम लोग बात कर ले थे अब डाउनलोड होगा इसको खो इस to your device है एस कर देते हैं हमको चाहिए इसको install करना है तो एस कर लेते हैं अब देखिए इसका language कर रहा है अब देखिए download होगे install भी सुरू हो गया अभी देखिए मेरे desktop पे यहां पर देखिए audacity नहीं दिख रहा है यहां कई audacity नहीं दिख रहा है अभी download हो जाएगा तो नहीं पर आ जाएगा जो फाइल दिख लिए इसकी नीचे और शीटी आ जाएगा ना चली अब यहां पूछ रहा है तो लाइंग्वेज बाइट इफॉल्ट इंगलीस रहता है आप इसको चेंज करना चाहें तो यहां से चेंज कर सकते हैं लेकिन हम तो इंगलीस ही चाहते हैं तो इसको कर देते हैं ओके करने के बाद देखी ऐसा कुछ पूछेगा इसको नेक्ट अब वहां से नेक्स्ट करने के बाद अब सबको नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है यहां फाइल का लोकेशन बता रहा है इसको भी नेक्स्ट कर देना है नेक्स्ट करके अब देख यह जैसे installation complete हुए यह देखिए इसका यहाँ पर आइकन आ गया यह देखिए आपको दिखरा हो गया वाला order city का आइकन यही इसका symbol होता है अब देखिए इसको हम लोग next कर देते हैं next करते ही देखिए अब finish कर देखिए अब finish कर देखिए अब open होने लगा थोड़ी देर में installs दोनों हो गया हमारे laptop में देखिए यहाँ पर आगया order city software आपको दिख रहा होगा तो download करना इसका बहुत ही आसान था आप सीख गये आपको अपने Chrome ब्राउजर में या किसी भी ब्राउजर में सिर्फ टाइप करना है order city टाइप करके जब इंटर करेंगे तो सबसे पहली website आपको दिखेगी order city team.org ऐसे करके कुछ थी ना उसको आप open करेंगे उसमें आपको download करने का windows का download करने का link मिल जाएगा आप वहां से इसली download कर लें उसके बाद जो जो कहेगा आप उसको करते जाए इंस्टॉल हो जाएगा ना अब इंस्टॉल होने बाद देखिए ऐसा double click करके open कर लेते हैं double click कि ये देखी तुलें तो open होगी अब इसका जो interface देख रहा है minimize में अब इसको लोग थोड़ा सा maximize कर लेते हैं तो जब maximize करेंगे तो आपको order city का interface कुछ इस प्रकार से देखता है अब इसका interface देखी बहुत ही आसान है इसमें मेन अपने काम की button जो है ये लाल वाली जो button दिख रही है इसी button को दवा देंगे recording चालू हो जाएगा अब अगर कोई आप mic लगाएंगे तो mic जब connect करेंगे तो आपसे कुछ options पूछता है line in, mic in करके जब आप इसमें aux cable लगाएंगे तो आपसे कुछ options पूछेगा तो उसमें आप mic in या line in select कर लें उसके बाद आपके keyboard की recording स्टार्ट हो जाएगी अब keyboard की recording करने के लिए मैं इसी आपको बता देता हूँ आपको aux cable लेके अपने keyboard के phone output section में लगाना है और अपने इस laptop के earphone वाले jack में लगाना है बस यही इतना connection आपको बनाना होता है तो जब आप इतना connection बनाएंगे तो laptop में एक screen आएगा एक pop-up आएगा उसमें आपको पूछेगा माइक इन लाइन इन उसमें से आपको माइक इन या लाइन चूज करना है जब connection आपका हो जाएगा तब यह वाली बटन लाल वाली बटन आप दवा देंगे उसके बाद जब अपने keyboard को बजाएंगे तो पूरी recording इसमें होगी ना जैसे मैं अभी connect नहीं किया हूँ लाल वाली बटन दवाओं तो देखिए recording चाली हो गई अब मैं जो भी बोल रहा हूँ ना मेरी आवाज इस एरुड़ा सीटी साड़ वेर में record हो रही देखिए जो lines आ रही है इससे पता चलता है कि आवाज की frequency कितना loud ह इससे आप पता कर सकते हैं कहां पे आप बोले हैं कहां पे आप नहीं बोलें जैसे अभी मैं silence हो जाओ तो देखिए जितना देर मैं silence रहा वहां की आवाज देखी एकदम से बैठ गई है और जहां जहां बोला हूँ देखिए बड़ा बड़ा दिखिए आपको समझ में आ बारा होगा और यह वाली जो स्पेस बटन होती है स्पेस बटन दबा देंगे तो रुख जाएगा ठीक तो देखिए इसमें रिकॉर्डिंग कितना आसान आप कोई भी बाहर से एक्स्टरनल आवाज भी रिकॉर्ड कर सकते हैं जनरली इसका यूज हम लोग audio editing के लिए करते software का इसी वजह से इसमें keyboard recording भी असानी से हो जाती है तो इस वीडियो में हम लोग को मेन यही सीखना था कि order city software को download कैसे करते हैं download करना आप सीखगे install करना आप सीखगे उसका interface भी आप देख लिए अब इसके interface के बारे में इसको यूज करना इसमें कोई गाना record करके उसको edit कर इस सारी चीजे हम लोग अगले वीडियो में सीखेंगे ना नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो रहा है तो अगर आपके पास computer है और आप keyboard recording करते हो तो यह वाला software आपको जलूर यूज करना चाहिए ना क्योंकि देखी free में easily download हो गया install भी हो गया और आपके computer में बहुत ज संदल बना सकते हैं ना आपको ओडा सिटी का मेरा introduction वीडियो समझ में आया हो